Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. फाइनली बीपीएससी ने TRE 3 का OMR जारी कर दिया। अब तक आपने देख ही लिया होगा। OMR जारी होने के बाद अब काफ़ी विवाद बढ़ रहा है, उसको लेकर कुछ अपडेट निकल कर आई है, बात करेंगे इस वीडियो में। देख सकते हैं BPSC TRE परीक्षा से जुड़ी अपडेट आ रही है। OMR जारी होने के बाद अभ्यर्थियों में असमंजस की स्थिति है। कई अभ्यर्थियों की मिल रही है शिकायत, बिना गोला रंगे हुए भी नीचे ऑप्शन में ओके शो कर रहा है। वहीं कई के रंगे होने के बाद भी उसे नीचे ऐड नहीं किया गया है। आयोग को पूरे मामले की जानकारी है। रजनीश कुमार न्यूज़ 18 के पत्रकार द्वारा जानकारी दी गई है। आपत्ति आते ही आयोग फिर से क्रॉस चेक करेगा, तो यहाँ पर फिर से OMR की क्रॉस चेकिंग की जाएगी। आपत्ति दर्ज कराने वाले और नहीं दर्ज कराने वाले का भी OMR फिर से चेक किया जाएगा। तो सभी OMR फिर से चेक किए जाएंगे, कहीं से कोई प्रॉब्लम होगी उसे सॉल्व किया जाएगा। कई सिग्नेचर और रोल नंबर छोड़े जाने को लेकर भी टेंशन में हैं, ऐसे अभ्यर्थियों को भी मौका दिया जाएगा। वैसे अभ्यर्थियों का रिजल्ट प्रभावित नहीं होगा। यदि आपने अपने OMR में सिग्नेचर नहीं किया या रोल नंबर छोड़ दिए तो भी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। ऐसे अभ्यर्थियों का भी रिजल्ट बीपीएससी देने वाला है। मेरिट में कोई गड़बड़ी नहीं होगी, ऐसा आयोग का कहना है। OMR पूरी तरीके से क्रॉस चेक करने के बाद आंसर की जारी की जाएगी। थोड़ा सा समय अब लगना है दोस्तों, और आंसर की में भी अब डिले होगा क्योंकि फिर से OMR का क्रॉस चेक किया जाएगा, तो आंसर की में डिले होना तय है। और जब आंसर की में डिले होगा तो फिर रिज़ल्ट में भी डिले होगा। अब हो सकता है रिज़ल्ट आपका इस माह ना आकर अब अगले माह सितंबर तक आ सकेगा। आयोग का साफ कहना है कि रिज़ल्ट में देरी हो जाए लेकिन रिज़ल्ट में गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए। ये काफ़ी अच्छा एक बीपीएससी का बयान है और उनकी तरफ से अच्छी कार्रवाई की जा रही है कि रिज़ल्ट में थोड़ा डिले हो जाए कोई बात नहीं, लेकिन रिज़ल्ट में गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए। तो OMR को लेकर बहुत सारे छात्र शिकायत कर रहे थे और अब आपकी शिकायत को बीपीएससी ने समझ लिया है। सारे मामले का संज्ञान बीपीएससी को है और अब एक बार फिर से सारे OMR का क्रॉस चेकिंग किया जाएगा। तो यही कुछ महत्वपूर्ण अपडेट आई है। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.